सभी किसान भाइयों को प्रेमपूर्वक नमस्कार। किसान भाइयों, मैं आज आपसे बात करूं, आपके पास बकरी है, आपकी बकरी ने बच्चा दिया तो बच्चे का, बच्चे को दूध चाहिए और बकरी का दूध हम कैसे बढ़ा सकते हैं। जो बकरी हमारे पास है, बकरी का दूध कैसे बढ़ाएं, मैं आपको बता दूं, स्पष्ट रूप से लिखता हूं। आपको चार चीज़ लेनी है, बिल्कुल देसी तरीका बताऊंगा जिससे आपकी बकरी का दूध बढ़ जाएगा। क्योंकि आप जानते हो जो बकरी अगर बच्चा देती है तो कम से कम एक बार में तीन से चार बच्चे देती है और नहीं तो दो बच्चे देती है। कौन सी नस्ल के बच्चे देती है बकरी? ब्लैक बंगाल जो बकरी हमारे पास है, जो अधिकांश गांव ग्राम किसान में पाया जाता है, उसकी बकरियां होती है तीन बच्चे देती है ब्लैक बंगाल। ठीक पशुपालक भाइयों, तो ब्लैक बंगाल बकरी अगर तीन बच्चे हमारे पास दे रही है ब्लैक बंगाल बकरी, तो मैं आपको बताऊं तो पशुपालक तीन बकरी को जब बच्चा उसको दूध भी तो चाहिए होगा। अगर मान लो हमारे पास जब बकरी के पास दूध ही नहीं तो दूध वो कहाँ से ला के देगी। इसी कारण जो बच्चे को, मेमने को दूध नहीं मिल पाता है। बहुत सारे मेमना पंद्रह दिन से बीस दिन होते होते वहाँ पर मर जाते हैं, पंद्रह से बीस दिन में वो मर जाते हैं, वहाँ पर ख़त्म हो जाते हैं पशुपालक भाई, वहाँ पर उनकी उन्नति नहीं हो पाती है। कम से कम आपको मेमने को एक महीने से, मैं आपको बताता हूँ, एक महीना से तीन मंथ तक, मान लो कम से कम ढाई मंथ तक आपको दूध मेमने को पिलाना है पिलाना है। तो उसके लिए हम क्या देसी तरीके, अगर आपकी बकरी ने बच्चा दे दिया है, बच्चा देने के बाद हमें क्या देना चाहिए जिससे हमारी बकरी का दूध बराबर रहे और हमारे जो तीन बच्चे हैं बकरी का, उन्हें दूध भरपूर मात्रा में दो टाइम मिल सके। तो हमें क्या देसी तरीका देना, किस तरीके से देना, मैं आपको पूरी बात बताऊंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप इस चैनल पहले बार विजिट करो पशुपालक तो प्यारा से लाइक कर, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर ले आप। अब बात करते हैं पशुपालक बकरी का दूध बढ़ाने का फॉर्मूला, मैं आपको बता दूँ। पहले पशुपालक हमें लेना है मेथी। पशुपालक मेथी, मेथी वही मेथी जो मैं आपको बार बार सुनाता हूँ। मेथी आपको जैसे आपके पशु ने बकरी ने बच्चा दिया, आपको क्या क्या सामग्री चाहिए पहले मैं आपको बताता हूँ, फिर कितने दिन तक देना मैं आपको भी बताऊँगा। मेथी का दाना आपको कितना लेना पशु, सौ ग्राम आपको मेथी का दाना लेना पशुपालक भाई। आजवाइन आपको पता होगा, आजवाइन जो हमारे पास होती है सबसे बड़ी चीज़ होती है पशुपालक। आजवाइन हमारे पशु के लिए सबसे उत्तम चीज़ है। आजवाइन कितना लेना है, पचास ग्राम, मैं आपको बता दूँ। और आपको लेना है हल्दी पशुपालक भाइयों, हल्दी कितना लेना है पशुपालक भाइयों, कम से कम बीस से तीस ग्राम हल्दी आप ले सकते हो पशुपालक। चार नंबर पशुपालक पानी हमें लेना है, वही घर का पानी हमारे पास जो होता है, पानी कम से कम दो लीटर हमें पानी लेना है पशुपालक भाइयों, दो लीटर हमें पानी लेना है। और पाँचवें नंबर हमें क्या लेना है, गुड़। गुड़ कितना लेना है पशुपालक, कम से कम गुड़ हमें लेना है पाँच सौ ग्राम गुड़ लेना है पशुपालक भाइयों। पशुपालक मैं आपको बता दूं, मेथी हमारे पास सौ ग्राम हो गया, आजवाइन भी हमारे पास हो गया, हल्दी भी हो गया, पानी भी हो गया, गुड़ भी हो गया पशुपालक भाइयों। तो आप क्या करो, दो लीटर पानी में गुड़ को डाल दो अच्छे से, इसको बॉयल होने दे दो। तब तक आप क्या करो, अजवाइन को और मेथी को, हल्दी का पाउडर आपके पास उपलब्ध हो, इन दोनों को अच्छे तरीके से आप किसी सिलबट्टे पर पीस सकते हो या किसी ग्राइंडर मशीन में जाकर आप इसको पीस सकते हो। जब इसका पाउडर बन जाएगा, जब इसका पाउडर बन जाए तो उसको क्या करो, आप इसको पानी में डाल दो। और आप दो लीटर पानी जो बॉयल कर रहे हो वो कम से कम पानी अगर आपका एक लीटर हो जाता है पशुपालक भाइयों, आपकी बकरी ने जैसे बच्चा दिया है, आप क्या करो, एक लीटर पानी जब उसके पास बचता तो आप उसको आराम से उसको पीने के लिए दे दो पशुपालक भाई। उस टाइम उसको आप एक लीटर कम से कम पानी दे दो। जब वो एक लीटर पानी पी लेगी, उससे क्या होगा, आपके पशु का जो जहर है, जो आप जानते हो जहर जो होता है, जहर आसानी से गिर जाएगा पशुपालक भाई। ये विधि आपको तीन दिन तक देना है कंटिन्यू।
जब आप तीन दिन तक दे दोगे पशुपालक, आपके पशु के जो बकरी है आपके पास, उस बकरी का पूरा अच्छे तरीके से सफाई हो जाएगा, यूट्रस यानी बच्चेदानी का पूरा सफाई वहाँ पे हो जाएगा पशुपालक। अब बात करते हैं दूध बढ़ाने का तरीका क्या है। अब दूध बढ़ाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए पशुपालक, मैं आपको बताता हूँ। मेथी आपको लेना है कम से कम बीस ग्राम, बीस ग्राम आपको मेथी लेना है पशुपालक। और आपको क्या लेना है, सतावर। सतावर कौन सा, पीली सतावर। मैं आपको तो पीली सतावर आपको पता होगा। कम से कम आपको बीस ग्राम ये भी आपको देनी है पशुपालक भाइयों। ये दो चीज़ जो है हमारे पास पशुपालक है, ठीक, ये दो चीज़, एक और दो। तीसरे नंबर हमें क्या लेना, हल्दी। मैं आपको फिर से बताऊँ, हल्दी मैं इसलिए बार बार ऐड करता हूँ क्योंकि ताकि आपके पशु का जो यूट्रस है, बच्चेदानी इन्फेक्शन है, कोई भी इन्फेक्शन हो बॉडी में, वहाँ पे खत्म हो जाए। आपको हल्दी क्या करना है पशुपालक, हल्दी कम से कम पचास ग्राम की मात्रा में नहीं, पच्चीस ग्राम आप दे सकते हो। और आपकी बड़ी नस्ल की बकरी तो पचास ग्राम कर देना, छोटी नस्ल के तो पच्चीस ग्राम कर देना पशुपालक, ठीक। तो आप इन तीनों को अच्छे से मिक्सअप बना लो एक, और आप अपने पशु को गुड़ के साथ, गुड़ के साथ कम से कम गुड़ आपके पास सौ ग्राम होना चाहिए। ये दो टाइम के पास खुराक हो गया, ये हमारे पास दो टाइम का खुराक है पशुपालक हुआ। आप इसको रेगुलरली दस दिन तक आपको कंटिन्यू देना है। दस दिन तक आप इसको रेगुलर जब सुबह शाम दोगे पशुपालन में आपके लिए, तो सुबह और शाम जब दोगे आप पशुपालक भाइयों, आपकी जो बकरी है दूध अच्छा करेगी, साथ ही साथ आपकी जो बकरी दूध करेगी तो आपकी जो बच्चे दूध पिएंगे वो जल्दी ग्रोथ करेंगे, और आप अगर दूध उसका पी रहे हो तो आपके भी अच्छा यानी कि इम्यूनिटी पावर बढ़ेगा आपका। तो ये नेचुरल चीज़ से हम बढ़ा सकते हैं पशुपालन। ये हमारे पास देसी चीज़ है, मैंने लिया है आपके लिए दूध बढ़ाने का जो तरीका मैं आपको बताऊँ। मेथी आपको लेना है, मेथी बीस ग्राम, सतावर लेना है पीली सतावर आपको बीस ग्राम, हल्दी लेना है पचास से पच्चीस ग्राम, गुड़ लेना आपको सौ ग्राम। दो मात्रा में बनाना है आपको इसको, दो मात्रा में आपको पानी में बॉयल करके दे सकते हो, किसी मान लो आप इसको फीड में दे सकते हो, किसी तरीके से जो आपको अच्छा लगे, या आप किसी पानी में अच्छे तरीके से पका के दे सकते हो, या आप किसी का घट्टे जो बनाते हो, या फिर कोई चीज़ का फीड बनाते हो उसमें आप बना के इसको दे सकते हो। ये देसी तरीका हुआ हमारे बकरी को यानी कि दूध बढ़ाने का। साथ साथ पशुपालन, अब जैसे ठंड का टाइम चल रहा है पशुपालन, बहुत सारे किसान बोलेंगे सर जी चलो ठीक है, आपने यहाँ तक ये फॉर्मूला बता दिया, ये फॉर्मूला बोलोगे फिर आप काम नहीं कर रहा सर, उसके लिए क्या करें? आप कोई कमेंट से सर काम क्यों नहीं कर रहा? तो मैं आपको बता दूं, आप बकरी को कम से कम कीड़े मारने की दवाई दे देना आप पशुपालक। कीड़े मारने की जो दवाई आपके शहर में मिलता है कहीं से, एल्बेंडाजोल फेलबेंडाजोल जो भी मिले आपको, कीड़े मारने की दवाई आप दे देना, कीड़े मारने की दवाई दे देना, या फिर आप नीम का पत्ता या नीम का तेल आप पिला देना उसको, ठीक पशुपालक। इससे आपको क्या होगा कि आपकी जो पशु का कीड़े है वो खत्म हो जाएगा, पेट उसका साफ हो जाएगा बकरी का। आप उसके बाद क्या करो, जब हम बात करते हैं फीड पे, भोजन पे, जो हमारे पशु को फीड देना है यानी जो दाना पानी देना है, ठंड का मौसम है, आप दाना जो दे रहे हो पशुपालक को, दाना कम से कम आप हर हमेशा पचास ग्राम की मात्रा अधिक देना ठंड के मौसम में।
चाहे आप गाय के ऊपर अप्लाई करो या किसी चीज़ के ऊपर अप्लाई करो, ठंड के मौसम में हर चीज़ में एनर्जी ज़्यादा खर्च होती है। जो हमारी दुधारू भैंस या गाय भी होती है पशुपालक भाइयों या बकरी होती है, तो उसको दूध बनाने के लिए हमें सबसे ज़्यादा एनर्जी की जरूरत होती है। एनर्जी हमें कहाँ से मिलेगा? दाना से मिलेगा। तो कम से कम 50 ग्राम दाना से 100 ग्राम दाना, अगर मान लो अगर बकरी ब्याई हुई है, आप उसको 100 ग्राम दाना एक्स्ट्रा दिया करना, क्योंकि ठंड के मौसम में उसको दूध बनाने के लिए बहुत ज़्यादा ऊर्जा चाहिए होता है। जब उसको ऊर्जा चाहिए होता है तो हम दाना से उसको मेंटेन करेंगे ऊर्जा के लिए। तो ये तरीका बिल्कुल आप इतना जहन रखो, जब ठंड का मौसम आता है आपको वहाँ पे दाना बढ़ा देना। सिंपल से मैं लॉजिक आपको बता, जब गर्मी का मौसम आता है पशुपालक भाइयों, हम और आप कोई भी ह्यूमन बॉडी होते हैं, कोई भी इंसान अगर होते हैं, तो वो क्या करते हैं, गर्मी में खाने का मन नहीं करता, इतना गमकी होता है, इतना गुमकी होता है, ऐसा लगता है कुछ खाने का मन नहीं करता है। तो उसी तरह जस्ट सेम सेम पशु के साथ भी होता है। गर्मियों में मौसम में बहुत ज़्यादा जब गर्मी पड़ती है पशु खाना कम कर देता है, बकरी भी खाना कम करती है। ठंड का जब मौसम आता है हम खुद चाहते हैं कि भैया हमें कुछ अच्छा अच्छा खाने को मिले, एक्स्ट्रा कुछ मिले खाने को, प्रोटीन मिले। तो जस्ट सेम सेम ये हमारी दाना फीड पे भी अप्लाई होता है पशुपालक। मैं आपको बता दूं, जो हमारे पास जो फीड तैयार होता है पशुपालक भाइयों, जब दाना तैयार करो, दाना मिश्रण तैयार करो, उसमें आप कम से कम 100 ग्राम एक्स्ट्रा दाना आप अपनी बकरी को देना ही देना होगा। उसके बाद पशुपालक आप अगर हरा चारा दे रहे हो, हरा चारा दे कोई दिक्कत नहीं है, भूसा दे रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, कुछ भी दो आप पशुपालक, आप उसमें हर हमेशा 100 ग्राम दाना अधिक देना पशुपालक, 100 ग्राम आपको दाना अधिक देना है पशुपालक। इसमें आप देखोगे आपकी जो बकरी का दूध कभी कम नहीं होगा, आपकी बकरी का दूध हर हमेशा बढ़ा हुआ रहेगा और समय पर गर्भ धारण भी करेगा। साथ साथ पशुपालक अगर आप मिनरल्स मिक्सचर विटामिन अगर आप बकरी के साथ दे बकरी को दे रहे हो तो और अति उत्तम है। इससे क्या होगा, आपकी जो बकरी का प्रजनन क्षमता है वो अधिक बढ़ जाएगा और आपकी बकरी का दूध जो है वो पीक लेवल तक रहेगा, आपकी बकरी अच्छा दूध देगी पशुपालक। क्योंकि देखिए जितने भी किसान होते हैं, मैं अधिकांश किसान जब मैं विजिट करता हूँ, मैं किसान से मिलता हूँ पशुपालक भाइयों, वहाँ पर मैं एक चीज़ बहुत कॉमन चीज़ देखता हूँ, वो गाय भी रखते हैं, भैंस भी रखते हैं, बकरी भी रखते हैं पशुपालक भाइयों। क्योंकि ये मैं बहुत बार देखा हूँ, हर जगह पे देखा हूँ। जो किसान है वो क्या करते हैं, गाय का चारा जो होता है, हरा चारा जो छूट जाता है, यानी गाय जो चारा छोड़ देती है, वो क्या करते हैं, भैंस भी छोड़ देता है, वो सीधा बकरी के ऊपर दे देते हैं। तो यहाँ पर हमारा बचत यही होता है, बकरी को अगर हम फीडिंग करवा रहे हैं यहाँ से, जैसे मान लो हमारे गाय ने हरा चारा छोड़ दिया, भैंस ने हरा छोड़ छोड़ दिया, हरा चारा छोड़ दिया, उसको उठा के सीधा बकरी को दे दो, या जितने हमारे पास फार्म पे बकरी उसको बकरी को आप दे दो, तो वहाँ ये बकरियाँ इसको चाट पोछ के बराबर करते हैं, जिससे हमारा यही बेनिफिट होता है कि हमारा जो हरा चारा वेस्टेज होता है ये वेस्टेज नहीं होता है पशुपालक भाइयों। ये तरीका से अगर आप, क्योंकि मैं हर जगह पे देखता हूँ कोई कोई पसंद दो बकरी रखे हो, कोई तीन बकरी रखे हुए, कोई दस दस बकरी रखे हुए, कोई पचास पचास बकरी रखे हुए, इस तरीके से बकरी रखा है। मैंने खुद फार्म पे अपने बकरी रख रखा है, मैं आपको प्रॉपर उस वीडियो को दिखा दूँ, क्योंकि हाल ही मेरी बकरी ने तीन बच्चे दिए, मेरे पास तीस चालीस बकरियाँ मेरे पास, जो मेरे पास फार्म पे पर्सनली है। तो पशुपालक देखो, मैं आपको सही तरीका समझाया आप किस तरह से आप अपने बकरी का दूध बढ़ा सकते हो, किस तरीके से आप अपने बकरी का मेंटेन रख सकते हो। ये जो बिल्कुल देसी तरीका है पशुपालक भाइयों, कहीं आपको कहीं भागने की जरूरत नहीं, कहीं आपको दिमाग लगने की जरूरत नहीं, सब आपके घर में उपलब्ध हो जाएगा सब कुछ। आप उस तरीके से आप अगर प्रॉपर अगर तरीके से आप अपने बकरी का पालन करते हो, दूध बढ़ाते हो, तो एक तो आपके जो बच्चे होंगे वो जल्दी ग्रोथ करें, तीन महीने में कम से कम आपके बकरी का वेट अच्छा खासा गेन कर जाएगा पशुपालक, ठीक। उसका दूध जो बकरी का मेमना जो हमारे पास है, मेमना जो हमारे पास वो तीन मंथ में कम से कम अप्रोक्स मान लीजिए पशुपालक इसका वेट गेन दस के जी प्लस करना चाहिए। जो हमारे ब्लैक बंगाल के दस के जी प्लस होना चाहिए पशुपालक, क्योंकि जब आप उसका पशु को, जब हमारी बकरी अच्छा मिल्क देगी, जब वो दूध पिएगा मेमना, तो वहाँ पे हमें अच्छा मुनाफा मिलेगा और बकरी जो हमारे जो मेमने हैं वो लंबे समय तक चलेंगे, वो बीमार जल्दी नहीं पड़ेंगे। जब वो बीमार नहीं पड़ेगा तो बचत हमारा ही होगा पशुपालक, ठीक। तो जब हमारा बचत का जो मेन मुद्दा है, आप इस फीड को या इस फॉर्मूले को आप हर हमेशा यूज़ ज़रूर करें, जिसको मैंने आपको अच्छे तरीके से प्रैक्टिकल में कोशिश करता हूँ आपको समझा दिया हूँ। आप इस चीज़ को यूज़ करके आप अपने बकरी का अच्छा खासा ग्रोथ ले सकते हो, अच्छा खासा बॉडी वेट ले सकते हो, अच्छा आपका दूध इंक्रीज हो सकता है। और इसमें आपको बेनिफिट, एक तो आपके पास जो बकरी है उस बकरी का शरीर नहीं टूटेगा। जब शरीर नहीं टूटेगा तो आपकी बकरी अधिक मात्रा में दूध देगी पशुपालक। ये बिल्कुल देसी तरीका और बिल्कुल जेन्युइन तरीका है, जाना माना तरीका। अगर आपकी बकरी ने बच्चा दिया है, आप सीधा उसी टाइम उसको क्या करो, जहर गिरने से पहले जैसे आप बकरी ने बच्चा दे दिया, डिलीवरी हो गया, आप उसको बना के काढ़ा बना के पिला दो। वहाँ पर अपने काढ़ा बना के पिलाया, आप देखोगे एक घंटा होते होते, वन आवर्स होते होते आपकी जो बकरी उसका जहर पूरा अच्छे तरीके से गिर जाएगा, साफ हो जाएगा। आप इस फॉर्मूले में तीन दिन तक रेगुलर दे दो, उसको कोई दिक्कत वाली बात नहीं है पशुपालक भाई। तो पशुपालक वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन जरूर बताएं। अगर आप कोई चीज़ का फॉर्मूला शेयर करना चाहते हैं हम किसान भाइयों तक, तो जरूर कमेंट से जरूर बताएं। मैं आपको पशुपालक भाई आयुर्वेदिक, एलोपैथिक, होम्योपैथिक संबंध हर एक बीमारी का इलाज बताता रहता हूँ कि आप किस तरीके से अपने गाय भैंस का या bakri palan का सही तरीके से आप कर सकते हो पशुपालक। तो पशुपालक वीडियो कैसी लगी कमेंट से जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक आप मुझे आगे दें। राधे राधे जी, जय हिंद, वंदे मातरम। पशुपालक भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं आपके लिए प्रॉपर इतना अच्छे तरीके से समझाता हूँ, चाहता हूँ कि आपको हर एक चीज़ आपको बेसिक जानकारी मिल सके पशुपालक भाई। तो पशुपालक अभी जरूर लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना पशुपालक। तो मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक आप मुझे आगे दें। जय हिंद, वंदे मातरम।